साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji. एक नई साखी के साथ स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने चैनल पर। साध संगत जी, हमारी आज की साखी का शीर्षक है भगवान का लॉकडाउन। चलिए सुनते हैं आज की ये साखी। साध संगत जी, एक कथा के अनुसार कुरुक्षेत्र के युद्ध क्षेत्र को विशाल सेनाओं के आवागमन की सुविधा के लिए तैयार किया जा रहा था। उन्होंने हाथियों का इस्तेमाल पेड़ों को उखाड़ने और ज़मीन को साफ करने के लिए किया। ऐसे ही एक पेड़ पर एक गौरैया अपने चार बच्चों के साथ रहती थी। जब उस पेड़ को उखाड़ा जा रहा था तो उस गौरैया का घोंसला ज़मीन पर गिर गया, लेकिन चमत्कारिक रूप से उस गौरैया की संतानें अनहोनी से बच गई। लेकिन वो अभी बहुत छोटे होने के कारण बच्चे उड़ने में असमर्थ थे। तो कमज़ोर और भयभीत गौरैया मदद के लिए इधर उधर देखने लगी। तभी उसने श्री कृष्ण जी को अर्जुन के साथ वहां आते देखा। वे युद्ध के मैदान की जांच करने और युद्ध की शुरुआत से पहले जीतने की रणनीति तैयार करने के लिए वहां गए थे। तो उसने कृष्ण के रथ तक पहुंचने के लिए अपने छोटे से पंख फड़फड़ाए और किसी प्रकार से वो श्री कृष्ण के पास पहुंची। कहने लगी, हे कृष्ण, कृपया मेरे बच्चों को बचाएं, क्योंकि लड़ाई शुरू होने पर कल उन्हें कुचल दिया जाएगा। तो सर्वव्यापी भगवान कृष्ण बोले कि मैं तुम्हारी बात सुन रहा हूँ, लेकिन मैं प्रकृति के कानून में हस्तक्षेप नहीं कर सकता। गौरैया ने कहा, हे भगवान, मैं जानती हूँ कि आप मेरे उद्धार करता हैं। मैं अपने बच्चों के भाग्य को आपके हाथों में सौंपती हूँ। अब यह आपके ऊपर है कि आप उन बच्चों को मारते हैं या बचाते हैं। काल चक्र पर किसी का बस नहीं है। श्री कृष्ण जी ने एक साधारण व्यक्ति की तरह उससे बात की, जिसका आशय था कि वह ऐसा कुछ भी नहीं था जिसके बारे में वो कुछ भी कर सकते थे। साध संगत जी, गौरैया ने विश्वास और श्रद्धा के साथ कहा, प्रभु आप कैसे और क्या करते हैं वो मैं जान नहीं सकती। आप तो स्वयं ही काल के नियंता हैं, यह मुझे पता है। मैं सारी स्थिति एवं परिस्थिति एवं स्वयं को परिवार सहित आपको समर्पण करती हूँ। तो भगवान कृष्ण बोले कि अपने घोंसले में तीन सप्ताह के लिए तुम भोजन का संग्रह करो। साध संगत जी, गौरैया और भगवान कृष्ण जी के संवाद से अनभिज्ञ अर्जुन गौरैया को दूर भगाने की कोशिश करते हैं। तो गौरैया ने अपने पंखों को कुछ मिनटों के लिए फुलाया और फिर वो अपने घोंसले में वापस चली गई। दो दिन के बाद शंख के उद्घोष से युद्ध शुरू होने की घोषणा की गई। भगवान कृष्ण जी ने अर्जुन से कहा कि अपने धनुष और बाण मुझे दे दो। अर्जुन चौंका, क्योंकि कृष्ण भगवान ने युद्ध में कोई भी हथियार ना उठाने की शपथ ली थी। इसके अतिरिक्त अर्जुन का मानना था कि वो ही सबसे अच्छा धनुर्धर है।
तो अर्जुन ने भगवान से कह दिया, मुझे आज्ञा दे भगवान। अर्जुन ने दृढ़ विश्वास के साथ कहा कि मेरे तीरों के लिए कुछ भी अभेद नहीं है। चुपचाप अर्जुन से धनुष लेकर भगवान कृष्ण जी ने एक हाथी को निशाना बनाया, लेकिन हाथी को मार के नीचे गिराने के बजाय तीर हाथी के गले की घंटी में जा टकराया और एक चिंगारी सी उड़ गई। तो साध संगत जी, अर्जुन ये देखकर अपनी हंसी को रोक नहीं पाया और हंसने लगा कि भगवान तो एक आसान सा निशाना भी चूक गए। तो अर्जुन ने ये देखकर भगवान कृष्ण जी से कहा कि प्रभु, क्या मैं प्रयास करूं? अर्जुन की प्रतिक्रिया को नज़रअंदाज करते हुए भगवान कृष्ण जी ने अर्जुन को उनका धनुष वापस लौटा दिया और कहा कि कोई और कार्यवाही की ज़रूरत नहीं है। तो अर्जुन ने भगवान से पूछ ही लिया, लेकिन केशव, तुमने हाथी को क्यों तीर मारा? तो भगवान कृष्ण जी बोले, क्योंकि इस हाथी ने उस गौरैया के आश्रय उसके घोंसले की को, जो कि एक पेड़ पर था, उसको गिरा दिया था। अर्जुन ने पूछा, कौन सी गौरैया केशव? इसके अतिरिक्त हाथी तो अभी भी स्वस्थ और जीवित है, केवल उसकी घंटी ही टूट कर गिरी है। तो अर्जुन के इन सवालों को खारिज करते हुए भगवान कृष्ण जी ने अर्जुन को शंख फूकने का निर्देश दिया। साध संगत जी, युद्ध शुरू हो गया और अगले अट्ठारह दिनों में कई जानें चली गई और अंत में युद्ध में पांडवों की जीत हुई। एक बार फिर से भगवान कृष्ण अर्जुन को अपने साथ सुदूर क्षेत्र में भ्रमण करने के लिए ले गए। कोई शव अभी भी वहीं पर मौजूद थे जो उनके अंतिम संस्कार का इंतजार कर रहे थे। जंग का मैदान गंभीर अंगोर सर और बेजान सीढ़ियों और हाथियों से भरा पड़ा था। कृष्ण भगवान एक निश्चित स्थान पर रुके और एक घंटी जो कि हाथी के गले में बांधी जाती थी उसे देखकर विचार करने लगे। तो भगवान ने कहा, अर्जुन, क्या आप मेरे लिए ये घंटी उठाएंगे और इसे दूसरी तरफ रख देंगे? साध संगत जी, निर्देश बिल्कुल सरल था, परंतु अर्जुन की समझ में नहीं आया कि आखिरकार विशाल मैदान में जहां बहुत सी अन्य चीज़ों को साफ करने की ज़रूरत थी, भगवान कृष्ण अर्जुन को एक धातु के टुकड़े को रास्ते से हटाने के लिए क्यों कह रहे थे। तो अर्जुन ने प्रश्नवाचक दृष्टि से भगवान की ओर देखा। तो भगवान कृष्ण जी ने दोहराया, हाँ अर्जुन, यही घंटी, ये वही घंटी है जो उस हाथी की गर्दन पर बंधी हुई थी जिस पर मैंने तीर मारा था। तो अर्जुन बिना किसी और सवाल के उस भारी घंटी को उठाने के लिए नीचे झुका। जैसे ही अर्जुन ने घंटी को उठाया तो उसकी हमेशा के लिए जैसे दुनिया ही बदल गई। एक, दो, तीन, चार और पाँच, चार युवा पक्षी और उसके बाद एक गौरैया उस घंटी के नीचे से निकले। बाहर निकलकर माँ और छोटे पक्षी भगवान कृष्ण जी के इर्द गिर्द मंडराने लगे एवं बड़े आनंद से उनकी परिक्रमा करने लगे। अट्ठारह दिन पहले काटी गई एक घंटी ने गौरैया के पूरे परिवार की रक्षा की थी। साध संगत जी, ये सारा दृश्य देखकर अर्जुन ने भगवान कृष्ण जी से कहा, मुझे माफ कर देना केशव, आपको मानव शरीर में देखकर और सामान्य मनुष्यों की तरह व्यवहार करता देख मैं भूल गया था कि आप वास्तव में हो कौन।
साध संगत जी आइए हम सभी भी तब तक इस घंटी रूपी घर में परिवार के साथ संयम के साथ अन्न जल ग्रहण करते हुए प्रभु के प्रति आस्था रखते हुए विश्राम करें, जब तक ये घंटी हमारे लिए ना उठाई जाए। साध संगत जी, एक गांव में सुखिया नाम की एक बुजुर्ग महिला रहती थी जो कि भगवान कृष्ण जी की परम भगत थी। घर घर में झाड़ू पोछा, बर्तन साफ करना, खाना बनाना ही सुखिया का काम था। सुखिया बाई रोज फूलों की माला बनाकर दोनों समय भगवान को पहनाती और घंटों भगवान से बातें करती। तो गांव के लोग उन्हें देखकर यही सोचते थे कि ये औरत तो पागल है। तो एक रात भगवान ने अपनी भगत सुखिया बाई को कहा कि कल बहुत बड़ा भूचाल आने वाला है, तुम इस गांव को छोड़कर दूसरे गांव चली जाओ। अब क्या था, भगवान का आदेश था। तो सुखिया बाई ने अपना सामान इकट्ठा करना शुरू किया और गांव वालों को कहा कि कल मेरे सपने में भगवान आए थे, उन्होंने कहा है कि बहुत बड़ा भूचाल आएगा तो तू पास के गांव में चली जा। अब लोग कहाँ उस औरत की बात मानने वाले थे, वो तो हंसने लगे। इतने में सुखिया बाई ने एक बैलगाड़ी मंगवाई और अपने कान्हा की मूर्ति ली और अपने सामान की गठरी बांध कर गाड़ी में बैठ गई। लोग उसकी मूर्खता पर हंसने लगे। जब वो वहां से जाने लगी, अपने गांव की सीमा पार करके सुखिया बाई अगले गांव में प्रवेश करने ही वाली थी कि उसे भगवान की आवाज़ सुनाई दी, अरे पगली, जा अपनी झोपड़ी में से वो सुई तो ले आ जिससे तू माला बनाकर रोज मुझे पहनाती है। तो ये सुनकर वो बेचैन हो गई, तड़प गई कि मुझसे एक ऐसी भूल हो गई, अब मैं कान्हा को माला कैसे पहनाऊंगी। सुखिया बाई ने गाड़ी वाले को रोका और बदहवास अपनी झोपड़ी की तरफ वो भागी। तो गांव के लोग उसके पागलपन को देखकर उसका और मजाक बनाने लगे। सुखिया बाई ने तिनकों में फंसी सुई को निकाला और पागलों की तरह दौड़ते हुए गाड़ी के पास लौट आई। गाड़ी वाले ने कहा, माई तू क्यों परेशान हो रही है, कुछ नहीं होने वाला। तो सुखिया बाई बोली, अच्छा चल अब जल्दी से अपने गांव की सीमा पार कर। गाड़ी वाले ने ऐसा ही किया, पर ये क्या, जैसे ही उनकी गाड़ी सीमा पार हुई पूरा का पूरा गांव ही धरती में समा गया, सब जलमग्न हो गया। गाड़ी वाला भी भगवान का भगत था और भगवान ने उसकी भी रक्षा की। साध संगत जी, भगवान जब अपने भगत की एक सुई तक की इतनी चिंता करते हैं तो भगत की रक्षा के लिए भगवान कितने चिंतित होते होंगे। जब तक उस भगत की एक सुई भी उस गांव में थी, पूरा गांव बचा था, लेकिन उसके निकलते ही पूरा गांव खत्म हो गया। तो ऐसे करते हैं भगवान अपने भक्तों की रक्षा। अगर आज की ये साखी आपको अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। आप सभी से फिर मुलाकात होगी नई साखी के साथ। साथ संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji.